गांधी नगर में वाजपई जी की रैली खतम हुई और केशु भाई के समर्थक जैसे लोक लाज ही भुला बैठे उन्होंने विद्रोही गुट के नेता और उस समय गुजरात सरकार में बंतरी आत्माराम पटेल और दत्ता जी को दोड़ा दोड़ा कर पीटा वाजपई जी का जो शुक्रिया समारो था वो अराजक्ता का आल्बम बन कर रह गया तो समय तक गुजरात में भाजपई के बीच अंतर ब्रोध इतना बढ़ गया था कि केशु भाई धड़ा खुद मरेंद मोदी के समर्थों का एक धड़ा और बाघेला संकर्शिक बाघेला के लोग वो गांधे नगर बहुत थी तैयारिक साथ गुजरात में सभा बुलाई गई थी वो अपनी बात का में जाते थे लेकिन यही अंतर ब्रोध था कि भाजपा कारकरताओं में आपस म जन के नौबद दिखाई पड़ी और यह बड़ा दुर्भाग पूर पहलू है तमाशा यही नहीं रुका दोनों गुटों में लड़ाई के बाद मुखी मंत्री सुरेश महता ने वाघेला गुट को कट घरे में खड़ा कर दिया शंकर सिंग्वागेला इतने नाराज हुए के विद्रोह कर दिया वाघेला के साथ उस समय आकड़े बहुत ज्यादा नहीं थे लेकिन उनके खेमे में 28 वधायक थे सुरेश महता को भरोसा था कि उनके पास बहुमत है और वागेला को भरोसा था कि वो सुरेश महता की सरकार गिरा सकते हैं शंकर सिंग वागेला के साथ कॉंगरिस भी खड़ी थी उस वक्त केंद्र में देविगोडा की सरकार थी गुजरात से राजिपाल की चिठी गई जिसमें लिखा था कि गुजरात की स्थिती बुरी है विधायकों की खरीद बिगरी हो सकती है इसलिए राश्चुपती शासन पर विचार करें 19 सितंबर 1996 को सुरेश महता ये सोच कर बैठे थे कि विधान सभा में आज बहुमत साबित कर देंगे लेकिन जब कारेवाही की शुरुआत हुई तो विधान सभा विधान सभा नहीं रहा जंग का मैदान बन रहा जब किसी तरह हालात सामान्य हुए तब वोटिंग लिए जब वह पहुमत परिक्षण का समय आया राजपाल ने समय दिया और विधान सभा का सत्र बुलाया गया तो जो भारतियंता पाइटी का केशु भाही पडेल गुर्प था उन्होंने उसका विरोध करना शुरू किया उनकी पूरी कोशिश थी कि यह बहुमत सभी ना कर सके और उसके बाद जो अगेला गुट था उन्होंने उसका विरोध किया और उसके बाद पूरी विधान सभा में वही द्रश्य से उसको काबू में किया जा सका तो वह एक बहुत ही अश्वबनी बड़ा जीब सद्रश्च था उससे भारतियंदा पाइटी की जो अंद्रूनी जखड़ा था वह बिल्कुल खुल के सामने आ गया कांग्रेस का ये कहना था चूंकि जो समर्थन हासिल किया गया है वह शोर श एक सौसी सीटों वाले विधान सभा में सुरेश महता को 92 वोट मिले सरकार बच गई लेकिन इसके पावजूत पर खास्त कर दी गई क्यूंकि राज़ेपाल की अनुशंसा पर जो रिपोर्ट दिल्ली बेजी गई थी उस पर राश्ट्रपती मोहर लगा चुके थे सुरेश महता की कुल 334 दिन की पारी खत्म हो गई गुजरात में जोड तोड की राजनीती शुरू हो गई 18 विधायकों का वो गुट जो चंद महीनों पहले शंकर सिंग वागेला से अलग हो गया था वो एक बार फिर उनके साथ आकर जुड़ गया और शंकर सिंग वागेला ने 46 विधायकों के साथ अपनी अलग पार्टी बना ली राश्ट्रिय जनता पक्ष इसके साथ उन्हें 45 कॉंग्रस विधायकों का समर्थन भी मिल गया चुकि उस समय जो गुजरात विधान सभा की संक्या 180 थी इसलिए 91 विधायकों का जो आकड़ा था वो बहुमत के उस शर्ट पर खरा उतरता था लिहाजा राज़िपाल ने उन्हें सरकार बनाने के लिए हरी जन्डी दे दी 23 अक्तूβर 1996 के दिन शंकर सिंग्वाघेला ने गुजरात के बारवे मुख्यमंतरी के तौर पर शपत ली लगबगे एक साल बार एक अक्तूबर 1997 को गांधी जैंती से ठीक एक दिन पहले शंकर सिंग्वाघेला ने एलान कर दिया कि गांधी जैंती के दिन पाँच नए जिले और 48 नई तैसील गुजरात के नक्षे पर होंगे जलोग परी हो जाए और जो कांग्रेस की वोट बेंक hebben उसको भी उनको तोड़नी थी ुसलिए उन्होंने लिए उन्होंने पांच निये जिल्ले का गठन किया जिसमें या दीवसी बेल्ट आये थे कॉंग्रेस को समझ में आ गया था कि शंकरसी को सहारा दे के शंकरसी को सत्ता दे के उन्होंने एक बड़ी गलती की है एक अक्तूबर को शाम होते होते कॉंग्रेस नेता वागेला सरकार से समर्थन वापस लेने की धमकी देने लगे कॉंग्रिस नेताओं का ये भी आरूप था कि बिना बताए वागेला ने बड़ा फैसला कर लिया ऐसा लगने लगा था कि इसके बाद वागेला सरकार का बोरिया बिस्तर बंधरा तय है लेकिन वागेला कॉंग्रिस की मजबूरी जानते थे उन्हें पता था कि कॉंग्रिस फिलहाल विधान सभा चुनाओं के लिए तयार नहीं है और ऐसे में वो अपनी सरकार के भविश्य को लेकर निश्चिन्त थे पर ये उनकी बड़ी भूल सागती 20 अक्तूबर को प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष ने राज्यपाल को समर्थन वापसी के चिट्थी लिखती ये वो समय था जब सीता राम केसरी कॉंग्रेस अध्यक्ष हुआ करते थे और केंद्र में भी समर्थन वापसी का खेल चल रहा थे देवे गोडा को हट्डाकर गुजराल को कॉंग्रेस प्रधान मंत्री बना रही थी और इधर गुजरात में भी वही खेल कॉंग्रेस खेल रही थी कॉंग्रेस ने साफ क्या दिया था समर्थन तो रहेगा लेकिन शंकर सिंग वागेला के नाम पर नहीं आत्माराम पटेल को लग रहा था कि सबसे अनुभवी नेता वहीं है लेकिन शंकर सिंग वागेला के दिमाग में दिलिप पारिक का नाम था 13 नवंबर को दिलिप पारिक ने राजी के तेरवे मुख्यमंत्री के तौर पर शबत है शंकर सिंग वागेला चूंकि आत्माराम पटेल उनके निस्थावन थी थे मगर आत्माराम पटेल थे और पटेल हावी हो जाए वो शंकर सिंग वागेला नहीं चाहेंगे और दुसरी बात शंकर सिव आगेला के पपेट के नाते आत्माराम पटेल काम नहीं करेंगे जो की दिलिप परिक कर सकते थे और कर रहे थे इसलिए उनको ये था कि आत्माराम पटेल यदि मजबूत हो गए और आत्माराम पटेल की पैट भी ती अनुभवी थे इसलिए और पटेल समर्थन जन समर्थन भी उनके प्रती आता तो वो शायद उनको हटा नहीं पाते इसलिए उन्होंने दिलिप परिक को स्विकार किया शंकर सिंग वागेला ने सीएम रहते हुए एक नई शुरुआत की थी मंत्रियों के बैठक राजधानी के बाहर भी हो जिलों के मुख्याले में भी हो दिलिप पारिक सरकार में शंकर सिंग वागेला की छाप साफ नजर आती थी और इस परंपरा को भी वो निभा रहे थे पारिक राजधानी के और निकल दे शाम को दोनों राजिपाल से मिले अपना इस स्तीफा सौंप दिया और विधान सभा भंग करने की सिफारिश इस बात की जानकारी न विधायकों को थी न मंत्रियों को और नहीं बाहर से समर्थन दे रहे कॉंग्रिस के नेताओं को